NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे निखिल वागले से Sadhvi Pragya का जो अटैक hemant karkare पे रहा और उसका असर क्या पड़ने वाला है महाराष्ट्र में, जहां hemant karkare एक हीरो के रूप में है लोगों के लोगों के सामने, ख़ास तौर से जब बॉम्बे अटैक्स हुए थे उसमें उनकी जो भूमिका रही। ये बहुत ही देखिए, बहुत ही घटिया किस्म का आक्रमण है जो प्रज्ञा ठाकुर ने किया है, ख़ासतौर से hemant karkare पे।
जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये घिनौना है, घटिया है और मुझे लगता है किसी भी मानवता के नियम में ये बैठता नहीं है। देखिए, आई I knew hemant karkare, मैं जानता था उनसे। कई बार ये जब इन्वेस्टिगेशन चल रहा था मालेगांव और सारा, तो कई बार मैं मिला था और मैंने ये पाया था कि ये बिल्कुल ही प्रोफेशनल ऑफिसर है। ऑनेस्ट तो थे ही, क्लीन ऑफिसर थे। मुझे तो लगता है ऐसा ऑफिसर पुलिस में मिलना बहुत ही मुश्किल है। एक्सेप्शनल ऑफिसर थे। इसलिए जब उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया, he was chief of the ATS, investigation ये सारा शुरू किया। पहले तो वो मालेगांव बॉम्ब ब्लास्ट में दूसरे ही लोगों को पकड़ा था, उनको जेल में डाला था, बाद में उनको एक्विट किया, आपको सब मालूम है। जब इन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया तो ये जो Hindutva terror, I call it Hindutva terror, it is not Hindu terror, Hindutva terror का एंगल सामने आया। मुझे ये भी मालूम है, उन्होंने ही मुझे बताया था कि वो चले गए होम मिनिस्टर के पास। होम मिनिस्टर महाराष्ट्र के थे उस वक्त आर आर पाटिल। इनके इन्वेस्टिगेशन में इतना बड़ा शॉकिंग कंटेंट था कि होम मिनिस्टर भी डर गए, लेकिन फिर भी ही इंसिस्टेड, उन्होंने इंसिस्ट किया कि मैं ये चालू रखूंगा। और फिर सारी ये बात बाहर आ गई, वो कर्नल पुरोहित और ये सारी कॉन्स्पिरेसी बाहर आ गई। जब तक hemant karkare थे तब तक किसी की हिम्मत नहीं हुई इस इन्वेस्टिगेशन में इंटरफेयर करे, हाथ लगाए, क्योंकि इनकी क्रेडिबिलिटी इतनी थी, इंटीग्रिटी इतनी थी। तो और सब जानते थे, शरद पवार से लेकर महाराष्ट्र का सबसे बड़ा पॉलिटिशियन तो शरद पवार है, उनसे लेकर सब जानते थे हम इसके साथ कुछ नहीं कर सकते। He is from Nagpur, he is from a progressive family, progressive family से वो है, लेकिन वो आरएसएस पूरा जो परिवार है नागपुर में, आरएसएस हेडक्वार्टर नागपुर में, उनको ठीक तरह से जानते थे। तो इस इन्वेस्टिगेशन के दरमियान एक बात आ गई कि this colonel Purohit and this gang साध्वी, आई, आई, मुझे उसको साध्वी नहीं कहना चाहिए, प्रज्ञा ठाकुर, ये जो गैंग थी, तो इन लोगों ने एक ऐसी कॉन्स्पिरेसी बनाई थी कि वो आरएसएस चीफ मोहन भागवत का भी खून करना चाहते थे। और ये मैं कोई ऐसी सीक्रेट बात नहीं बता रहा हूँ, ये hemant karkare ने आडवाणी को जाके कहा था कि ये सारे जो लोग हैं ये इतने रेडिकल है, टेररिस्ट है कि वो तो आरएसएस चीफ को ही ख़त्म करना चाहते। और ये उस वक्त के अखबारों में ही छप के आया था, क्योंकि करकरे ने ये बताया था कुछ पत्रकारों को। तो इतना सारा डेंजरस मामला था। लेकिन हमारी प्रॉब्लम ये है कि कांग्रेस के वक्त भी इसमें कुछ नहीं हुआ। जब यूपीए सरकार थी तब यूपीए सरकार भी डरती थी, क्योंकि मैंने कई लोगों के साथ बात की है, आरआर पाटिल के साथ बात की है, या जो केंद्र में मिनिस्टर्स है उस वक्त थे उनके साथ भी बात की है। बाद में तो सुशील कुमार शिंदे होम मिनिस्टर बन गए, उनके साथ भी कुछ बात मैंने की थी। हर बार मुझे लगता था कि कांग्रेस की सरकार डर रही है, क्योंकि उनको लगता था कि अगर हम ये हिंदुत्व टेररिज्म का इन्वेस्टिगेशन ठीक तरह से करेंगे और इसको लॉजिकल एंड तक लेके जाएंगे तो बैकलैश होगा,
हिंदू विरोधी कहलाए जाएंगे,
हिंदू विरोधी जो आज हो रहा है, मोदी जी वही कह रहे, हिंदू विरोधी कह, कह रहे। लेकिन करकरे का कहना था कि मैं इन इन सब चीज़ों में नहीं मानता,
क्रिमिनल एक्ट है वही क्रिमिनल।
हाँ मैं प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर हूँ और मैं मैं एटीएस चलाता हूँ, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड है मेरा, तो मुझे ये करना चाहिए, वो कर रहे थे। लेकिन उनको ख़त्म किया गया छब्बीस ग्यारह को। और आज मुझे एक और चीज़ याद आ रही है, हू किल्ड करकरे, एक किताब लिखी है।
हाँ, मैं उस बहस में आज जाना नहीं चाहता हूँ क्योंकि उस बहस में और कोई ले जा सकता है। पर अगर हम तथ्यों को देखें जो फैक्ट्स के रूप में है कि उस वक्त बॉम्बे टेरर अटैक अगर हम मसूद अजहर के नाम पे कर रहे हैं तो प्रज्ञा सिंह ठाकुर उसका सराहना दे रहे हैं एक हिसाब से कह के कि मेरे श्राप से ये हुआ, मतलब उनका श्राप मसद अजूर मसूद अजहर के थ्रू काम कर रहा था और अजमल कसाब के थ्रू काम कर रहा था, ये मानना पड़ेगा। और दूसरी बात जो है कि अगर हम बीजेपी की राजनीति को देखें, इन इस तरह के लोगों को चुनाव लड़ाने का मतलब है कि हम इस तरह के आक्रमण जो कि माइनॉरिटीज़ पे किया गया था, जो एक जो मास टेरर अटैक के अलावा आप उसको कुछ कह नहीं सकते, तो इन सब चीज़ों का एक प्रश्रय आप दे रहे हैं ऐसे लोगों को चुनाव में लड़ा, चुनाव में खड़ा करके।
प्रवीर जी, मैं शब्दों का खेल नहीं करना चाहता। मैं एक वाक्य में कहूंगा कि प्रज्ञा ठाकुर को चुनाव में खड़ा करके बीजेपी आतंकवादियों का साथ दे रही है। यह आरोपित आतंकवादी है मेरे हिसाब से। मैंने पूरा इसके केस पेपर्स देखे हैं, मैंने करकरे के साथ उस वक्त इंटरव्यूज़ किए थे। इसके बाद मैंने रोहिणी सालियन के साथ भी उस वक्त बात की थी और उनका इंटरव्यू भी देखा है मैंने। अभी आनंद पटवर्धन के फिल्म में भी उनका इंटरव्यू है, वो भी मैंने देखा है,
जिसको केस कमज़ोर करने के लिए कहा गया था, दबाव।
उन, उनके ऊपर दबाव डाला गया था, रोहिणी सालियन जो सरकारी वकील थी। तो मुझे लगता है कि ये पूरी तरह से आतंकवादियों को साथ देना है। hemant karkare मेरे लिए शहीद है, इस देश के शहीद है। आतंकवादियों के खिलाफ लड़ते लड़ते वो शहीद हो गए। आप एक शहीद का अपमान कर रही है, किस तरह की राजनीति है? और मोदी जी कहते हैं या बीजेपी के सारे लीडर कहते हैं कि नहीं नहीं हम बड़े देशभक्त हैं, बाकी सारे देशद्रोही है, ट्रेटर्स है, एंटी नेशनल है। यहाँ तो एंटी नेशनल तो बीजेपी, narendra modi, अमित शाह और सारे बीजेपी के नेता है।
अगर आप आतंकवाद का सहारा इस तरह से देते हो, प्रोत्साहन दे रहे।
आतंकवाद को आप समर्थन दे रहे हैं, आतंक प्रोत्साहित कर रहे हैं उसको।
मैं आपको एक चीज और कहना पूछना चाहूंगा कि आपने hemant karkare की जो बात की कि hemant karkare मानते थे आतंकवाद का धर्म नहीं है।
बिल्कुल।
अगर हम एटीएस स्क्वाड में है, एंटी टेरर स्क्वाड में है, कोई भी टेररिस्ट आतंकवादी काम करेगा उसके खिलाफ मुझे इन्वेस्टिगेशन करना है, कार्रवाई करना है। पर अब लगता है कि बीजेपी आतंकवाद का सिर्फ धर्म मानता है कि अगर आप इस तरह उस तरह से हो तब आतंकवादी से हो, आतंकवादी हो, इस तरह हो तो आतंकवादी नहीं हो।
मेरा यही सवाल है। मैंने दो दिन पहले ट्विटर पर लिखा कि अगर प्रज्ञा ठाकुर हिंदू समाज से नहीं होती तो क्या बीजेपी उसको सपोर्ट करती? अगर कोई मुस्लिम, मैं हिंदू मुस्लिम नहीं मानता हूँ, लेकिन समाज, वो कम्युनिटी जो है उससे आता है। अगर कोई मुस्लिम कम्युनिटी से आता है तो वो टिकट देते? मुस्लिम कम्युनिटी से जिसके ऊपर आतंकवाद के आरोप है उसको बीजेपी कभी टिकट देती? लेकिन मेरा साफ ये मानना है,
वो तो मुस्लिम को टिकट नहीं दे रही, इसके बाद तो छोड़।
हाँ वो आतंकवाद तो छोड़ दो, वो माइनॉरिटीज को ही टिकट नहीं देती, ये सही है। लेकिन मेरा ये मानना है कि बीजेपी इसका फायदा उठा रही है, ये जो हिंदुत्व आतंकवाद है उसका फायदा उठा रही है। बीजेपी हिंदुत्व आतंकवादियों के साथ है, वो दूसरे जो आतंकवादी है उनका विरोध करते हैं। उनके लिए हिंदुत्व, हिंदुत्व के नाम पर काम करने वाला कोई भी कार्यकर्ता आतंकवादी नहीं हो सकता। मैं इसको नहीं मानता हूं। मैंने देखा है हिंदुत्व आतंकवाद, सनातन संस्था ने पिछले कम से कम दस साल से मुझे धमकियां दी है उन्होंने ही, मैं मानता हूँ, और ये जेल में भी है भी कुछ लोग, उनके ही लोगों ने दाभोलकर, पानसरे, कलबुर्गी, गौरी लंकेश के खून किए। तो इस देश में हिंदुत्व आतंकवाद चलता है ये मानता हूँ, और ये आतंकवाद बीजेपी के सहारे चलता है। उनका पॉलिटिकल फ्रंट बीजेपी है, तो ऐसा नहीं है ये अलग है वो अलग है, ये सारा एक परिवार है जिसको मैं संघ परिवार कर कहता हूँ। संघ परिवार के ये ऑफशूट्स है।
अगर ये नहीं होता तो प्रज्ञा ठाकुर को भोपाल में चुनाव के लड़ाते, ये सवाल ज़रूर होता है। मैं आखिरी सवाल पे आना चाहूँगा कि आज के तारीख पे आपको नहीं लगता कि यह चुनाव जो है ये करीब करीब इस वक्त लड़ी जा रही है मुसलमानों के खिलाफ, और ये कह के कि सब मुसलमान पाकिस्तानी हैं, क्योंकि अगर मोदी जी का स्पीच देखें, उन्होंने कर्नाटका में जाके दो दिन पहले ही ये कहा, जो उन लोगों का सहारे ले, ले रहा है कांग्रेस जेडीएस जो कि पाकिस्तान को समर्थन करता है। कहने का मतलब तो साफ है कि अगर मुसलमान कांग्रेस को वोट देता है तो कांग, ये कांग्रेस पाकिस्तानी वोट से जीत रहा है। मतलब हर मुसलमान को यहाँ पर कांग्रेस का वोटर और पाकिस्तानी घोषित कर दिया जा रहा है, वो भी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के द्वारा।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपसे। मोदी जी ने पाँच साल में कुछ नहीं किया, अच्छे दिन लाए नहीं, उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए एक तो वो बार बार पुलवामा, बालाकोट उनके नाम पर मत मांग रहे, और ये हिंदू मुसलमान की बात कर रहे हैं। उनके लिए तो जो कांग्रेस को वोट देता है या वो सारे विपक्ष को वोट देता है वो पाकिस्तानी है। असल में बात यह है, वो पाकिस्तान की मदद ले रहे हैं और पाकिस्तान उनकी मदद ले रहा है। जिस तरह से प्रचार हो रहा है इमरान खान की ओर से और इनकी ओर से, मेरा सवाल आज भी है, पुलवामा में जो आतंकवादी हमला हुआ वो कैसे हुआ, किसने कराया? हमारे यहाँ राज ठाकरे आजकल बड़े पॉपुलर बन गए। उन्होंने एक आरोप किया था आम सभा में कि अजित डोवल जो है उनका इंक्वायरी करना चाहिए, उनको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, क्योंकि मेरे समझ में ये बात नहीं आती। हमारे एक पत्रकार है समीर यासिर, तो वो कश्मीर में है, न्यूयॉर्क टाइम्स के लिए रिपोर्टिंग करते हैं। उन्होंने फेसबुक पोस्ट लिखा था पुलवामा हमले के बाद कि हर 300 फुट पर कश्मीर में सुरक्षा बल है, आर्मी है या फिर पुलिस है, कोई तो सीआरपीएफ है। तो ये सुसाइड बॉम्बर ये पूरा आपका जो सुरक्षा है वो तोड़ के कैसे सीआरपीएफ के कॉन्वाय में घुसा, किसने उसको परमिशन दी? तो मेरा सवाल आज भी ये है, ये सवाल कोई पूछना नहीं है क्योंकि आज चुनाव है, लेकिन मोदी जी को पूछना चाहिए कि क्या ये आपका फेल्योर है? अगर मुंबई का जो हमला था छब्बीस ग्यारह का, वो अगर यूपीए सरकार का फेल्योर था, तब होम मिनिस्टर ने, शिवराज पाटिल थे, उन्होंने इस्तीफा दिया, फिर हमारे चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र के विलासराव देशमुख और होम मिनिस्टर आर आर पाटिल ने इस्तीफा दिया। तो इस बार जिम्मेदारी कौन लेगा? इसकी तो बात कोई नहीं कर रहा है,
जवाबदेही कौन करेगा इसकी?
जवाबदेही कौन करेगा? तो मेरा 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 सवाल ये है, आप जो कह रहे हैं, इनके पास है क्या? ये किसानों की बात नहीं करेंगे, ये बेरोजगारों की बात नहीं करेंगे, ये अर्थव्यवस्था की बात नहीं करेंगे, कुछ बात नहीं करना चाहते या कर सकते, इसलिए वो हिंदू मुसलमान इनके लिए, इनके पास हमेशा ये। आप देखिए गुजरात में 12 साल ये मुख्यमंत्री थे, 2002 के बाद 2007 में चुनाव हुए, फिर 12 में हुए, हर चुनाव में इन्होंने पाकिस्तान का मुद्दा उठाया है, कभी मुशर्रफ पर आलो मुशर्रफ की आलोचना की या और कुछ कहा, हर बार इनको पाकिस्तान का मुद्दा वहाँ उठाना जरूरी लगता था। तो मुझे लगता है मोदी जी के पास कुछ नहीं है। और मोदी जी देखो, ये मैं माफ़ कीजिए मुझे, लेकिन मुझे लगता है narendra modi इस देश के प्रधानमंत्री बनने के लिए लायक नहीं है।
सवाल ज़रूर हमारे जनता के सामने है कि चुनाव हिंदुस्तान के है, हिंदुस्तान की चुनाव है या पाकिस्तान के खिलाफ चुनाव है, क्योंकि जिस तरह से बातें की जा रही है, चुनाव तो लग रहा है हिंदुस्तान के खिलाफ पाकिस्तान की हो रही है, ये घोषणा प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं। और प्रज्ञा सिंह ठाकुर जैसे व्यक्ति को वहाँ पर खड़ा करना, यही इसका सबूत है कि इस वक्त बीजेपी कोई रख ढक के ये चीज़ें नहीं कर रही है, पर खुलेआम कर रही है। और इसीलिए hemant karkare जैसे पुलिस ऑफिसर को भी इस तरह से घिनौना वक्तव्य वक्तव्य करने के लिए तैयार है। धन्यवाद निखिल, फिर आशा करता हूं कि आप हमारे स्टूडियो में और भी आएंगे।
Thank you very much.
देखते रहिएगा NewsClick।